आज हम जिस विषय को ले रहे हैं, आध्यात्मिकता में इस विषय की काफ़ी चर्चा होती है। हम सुनते आ रहे हैं कि आध्यात्मिकता में आने के बाद हमारा मन अधोमुखी से ऊर्ध्वमुखी हो जाता है। तो आज हम ये जानेंगे कि अधोमुखी क्या होता है और ऊर्ध्वमुखी क्या होता है। हम सब जानते हैं, जब से सृष्टि का निर्माण हुआ है, सृष्टि का विस्तार हो रहा है। सृष्टि से पहले केवल आकाश था, एक स्पंदन पैदा हुआ और उसके उपरांत पूरी सृष्टि का निर्माण हो गया और ईश्वर की शक्ति सारे जड़ चेतन को उनके अनुरूप मिल गई और ये विस्तार अभी तक चलता आ रहा है। आज जो हम सृष्टि देख रहे हैं, ये सृष्टि निर्माण के समय इस प्रकार की नहीं थी। सृष्टि में विस्तार हो रहा है। मनुष्य ने भी अपने मन के हिसाब से इस सृष्टि में काफ़ी परिवर्तन किए हैं और इसको विकास का नाम दिया है। तो इस पूरे विकास को हम अधोमुखी कहते हैं। इस सृष्टि में जो भी आता है वो केवल विस्तार करता है। तो इस विस्तार से संकुचन की तरफ मुड़ना, इसको हम ऊर्ध्वमुखी कहते हैं। तो ये ऊर्ध्वमुखी का विचार मनुष्य के मन में कहाँ से आया? बाबूजी के अनुसार राजा दशरथ से बहत्तर पीढ़ी पहले किसी ऋषि के मन में ये विचार आया कि मैं कौन हूँ, ऐसी क्या चीज़ मेरे भीतर है जिसके निकलने से मेरी मृत्यु हो जाती है। इस तरह के निज के भाव को जानने के लिए उसके मन में कई तरह के प्रश्न आने लगे और उसने इसमें शोध आरंभ किया और इस शोध को राजयोग का नाम दिया गया। समय समय पे कई प्रकार के ऋषि आए और उन्होंने अपने शोध के अनुसार राजयोग में थोड़ा थोड़ा परिवर्तन करके उस युग के योग्य बनाया। आज के युग में बाबूजी महाराज ने आकर राजयोग का एक परिवर्तित रूप बनाया, जिसको हम सब जानते हैं, वह है सहज मार्ग। सहज मार्ग के माध्यम से बड़ी ही सरलता से किसी का भी मन अधोमुखी से ऊर्ध्वमुखी कर दिया जाता है। बाबूजी की पहली तीन प्राणाहुति के बाद मनुष्य का मन अधोमुखी से ऊर्ध्वमुखी हो जाता है। ऊर्ध्वमुखी का अर्थ हुआ विस्तार से संकुचन की ओर बढ़ना।
जैसे जैसे हमारा मन संकुचित होता जाता है, हम ईश्वर के निकट पहुंचते जाते हैं। यह यात्रा हृदय क्षेत्र, मनस क्षेत्र, केंद्रीय क्षेत्र पार करते हुए जहां से ये ऊर्जा उत्पन्न हुई थी वहीं पर पहुंच जाती है। इसे हम ऊर्ध्वमुखी कहते हैं। मनुष्य ये जानना चाहता है कि मैं कौन हूं, मेरे भीतर ऐसी कौन सी शक्ति है जो इस शरीर को जीवित रखती है। आंखें देखती हैं, कान सुनते हैं, जिह्वा बोलती है, शरीर स्पर्श को समझता है। ये क्या है? मन, बुद्धि, चित्त, ये आठों इंद्रियां, इनको संचालित कौन करता है? जब इस तरह के प्रश्न उसके मन में आते हैं तो वो इसकी तलाश में निकल जाता है और इस तलाश को ही आध्यात्मिकता कहते हैं। समय समय पर कई दर्शन बनाए गए, उन्हीं दर्शन में से सहज मार्गदर्शन हमारी मदद करता है अधोमुखी से ऊर्ध्वमुखी होने में। एक बार सहज मार्ग का अभ्यास हम आरंभ कर देते हैं, हमारा मन विस्तार से संकुचित होना आरंभ कर देता है। हमारे अंदर वैराग उत्पन्न होने लगता है। हमें ये विस्तार, ये माया की शक्ति आकर्षित नहीं कर पाती और हम अपने हृदय के भीतर ही ईश्वर की तलाश में निकल जाते हैं। इससे परिणाम क्या होता है? हमारे अंदर वैराग उत्पन्न हो जाता है, हमारी विवेक शक्ति खुल जाती है। हमारी प्रवृत्ति जो अधोमन की थी, माया के पीछे भागने की, वो ऊर्ध्वमुखी होके ईश्वर प्राप्ति की ओर मुड़ जाती है। हम अभ्यास करते रहते हैं और एक दिन ऐसा समय आता है कि हम उस उद्गम स्थान पर पहुंच जाते हैं जहां से ये चेतना निकलकर हमारे मन के भीतर आई थी। ये पूरी खोज जो होती है, इसी को हम आध्यात्मिकता कहते हैं। अधोमुखी से ऊर्ध्वमुखी हो जाना, यही इसका अर्थ है।